नमस्कार दोस्तों, मैं दॉक्टर चेतन शर्मा, हार्ट एंड लाइफ स्टाइल एक्सपर्ट एंड EECP स्पेशलिस्ट आज हम जानकारी लेंगे एक EECP के बारे में, जिसमें बिना किसी सर्जिकल प्रोसीजर और एड्मिशन के हम हार्ट के ब्लॉकेज़स के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं इससे कहते हैं CT Coronary Scan और इसकी अधिक जानकारी हम लेते हैं Dr. मितेश गुपता से नमस्कार, मेरा नाम Dr. मितेश गुपता है, मैं Consultant Radiologist हूँ आज मैं आपको CT Coronary Scan के बारे में जानकारी दूँँगा CT Coronary Scan बेसिकली नॉन इन्वेजिव और बिल्कुल सेफ टेकनलोजी है जिसमें हाट की एनेटोमी के साथ साथ हाट को जो सप्लाई करती है सारी नसों की डीटेल में जानकारी प्राप्त होती है कहाँ पर कितना परसंटेज ब्लॉकेज है, कैल्सिफाइड प्लैक्स है, कौन-कौन सी लोकेशन पे है कितना percentage है ये सारी बाते डिटेल में city coronary scan से पता कर सकते हैं city coronary scan basically ये सारी एक गंटे की procedure है जिसमें शुरुआत में patient का pulse पे control करना रहता है और बाद में मात्र 10 मिनिट में scan table पे हो जाता है ये दो पार्ट में होता है पहले हम patient की plane study करते है जिससे कहाँ पर calcified plaques से वो detect हो जाता है और कितना percentage of calcium है वो अपन plane scan से पता कर सकते हैं आईए मैं आपको बताता हूँ एक plane scan दिखाता हूँ ये हमने एक ही patient का plane scan किया था जिसमें heart की जहां जहां पे भी calcified plaques है जैसे कि आप देख सकते हैं इन calcified plaques की जानकारी सारी पता चल जाती है plane scan पे और इसके बाद contrast वाला scan करते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ contrast scan सेम पेशन का जब contrast का scan होता है जिसमें अब evaluate होता है कि सेम पेशन के end तक flow जा रहा है जिससे अपन पता कर सकते हैं कि पेशन के calcified plaques होने के बावजूद भी उसके end तक flow जा रहा है और उसके इसाफ से treatment आगे की plan होती है ये सारी चीजे हम 1-2 घंटे के अंदर report करके बताते हैं साथ में पेशन को हम films भी देते हैं जिससे कोई भी lay person भी layman भी इसको देखके percentage calcified देख सकता है सबसे बड़ा advantage है कोई hospitalization requirement नहीं है मातर 1-2 घंटे के अंदर patient scan करवा के घर वापस अपने नॉर्मल काम के लिए वापस जा सकता है ये चीजे धन्यवाद संग झाल